न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। इंडियन सिनेमा में काफ़ी कम देखने को मिलता है कि वर्किंग क्लास जो है वो एक लीड रोल में हमको फिल्मों में देखने को मिले। ऐसी एक फिल्म zwigato नाम से रिलीज हुई है थिएटर्स में। कपिल शर्मा जिसमें कि लीड रोल में है, शहाना गोस्वामी है। नन्दिता दास ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है, जिन्होंने फिराक और मंटो जैसी फिल्में भी बनाई हैं। हम उनसे बात करेंगे इस फिल्म के बारे में, सिनेमा के बारे में एक बड़े स्तर पर, और बॉलीवुड में आजकल कैसी फिल्में बन रही हैं उसके बारे में। तो आइए नंदिता जी से बात करते हैं। नंदिता जी, बहुत शुक्रिया आपका न्यूज़ क्लिक में हमसे बात करने के लिए। काफ़ी मुबारकबाद आपको इस फिल्म को लेकर कि इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल हुई है और अच्छी फिल्म बनी है। ऐसी फिल्मों की ज़रूरत भी है। हमने देखा कि उड़ीसा में इसको टैक्स फ्री भी किया गया रिसेंटली, जहाँ पर शूट हुई थी ये। पहला सवाल मैम मेरा यही है इससे जुड़ा हुआ फिल्म से कि जो आपने कपिल शर्मा जो करेक्टर प्ले कर रहे हैं, वैसे लोग काफ़ी ज़्यादा उनकी आबादी है जो कि गिग वर्क gig economy में काम करते हैं, तो स्क्रिप्ट के लिए या फिल्म के लिए क्या आप उन रियल लोगों से मिली, क्या आपने उनकी जो है पूरी लाइफ ट्रैक की, एक मतलब पूरा दिन उनका ट्रैक किया, क्योंकि काफ़ी सारे न्यूएंसेस हैं जो कि हमको आमतौर पे ऐसी फिल्मों में देखने को नहीं मिलते हैं।
जी बिल्कुल, मतलब रिसर्च को ही एक डेढ़ साल लग गया क्योंकि कोविड का टाइम था उस वक्त, हम अपने आप सेफ होने के लिए घर पे बैठे हुए थे और यही लोग हमें एक तरह से मदद कर रहे थे कि घर बैठे बिठाए सब सामान ले आए, खाना ले आए। तो अम, मैं इनफैक्ट इसी टेबल पे जहाँ मैं अभी बैठी हूँ, डाइनिंग टेबल पे ही कई सारे राइडर्स आए हैं, उनसे बातें हुई हैं। हमने भुवनेश्वर में भी मैंने कुछ राइडर्स से काफ़ी सारों से हमने बातें की, उनके ऑफिस भी गए, बैकएंड भी देखा। और क्योंकि हर शहर का एक अपना रंग होता है, मतलब एक अलग कहानी होती है, उनकी स्ट्रगल्स थोड़ी सी अलग होती हैं, जबकि सिमिलैरिटी भी ऑफ कोर्स बहुत थी। और ये काफ़ी देखने को मिला कि बहुत सारे लोग एंग्जाइटी में ऐसी जॉब्स ले ली थी, क्योंकि कईयों को अपनी जो नॉर्मल जो ट्रेडिशनल वर्किंग स्पेस थे वहाँ से निकाल दिया गया था या उनके मतलब जॉबलेस हो गए थे, तो कहा कि चलो यही ले लेते हैं। और इसमें अ, हमारे यहाँ लिटरेसी लेवल इतना हाई नहीं है कि यंग लोग वैसे ऐप्स को काफ़ी समझ जाते हैं, लेकिन फिर भी इसमें कोई मालिक नहीं दिखता। जो एक डायलॉग भी है कि यहाँ गुलामी तो यहाँ भी है, गुलामी तो यहाँ भी पूरी है, लेकिन मालिक दिख, मालिक नहीं दिखता।
मालिक नहीं है।
तो यही बात है कि हम लोगों को ट्रेडिशनल वर्किंग स्पेसेस जहाँ पर हम लोग सब काम करते हैं, हमारे कॉलीग्स होते हैं, को वर्कर होता है, बॉस होता है, तो एक ह्यूमन इंटरेक्शन होता है। यहाँ पर बस आप और आपका ऐप है और आप घूम रहे हैं यहाँ से वहाँ अकेले, वो भी ऐप में ही रूल्स चेंज होते हैं, आपको कभी-कभी समझ नहीं आता किससे आप पूछो। बस आपके टी शर्ट वाले हैं जो आप उनके साथ एक अलग कॉमराडरी बन जाती है, क्योंकि आपको पता है आपका एक शेयर्ड एक्सपीरियंस है, लेकिन फिर भी मुश्किल तो होता ही है।
जी।
तो, अम, वो सारी चीज़ें थी। फिर भी हमारे देश में एक अजीब चीज़ है कि इतने स्ट्रगल में भी ना लोग होपफुल रहते हैं। लोगों को लगता है कि शायद ये कई कई राइडर्स ने ये भी बोला कि ये थोड़े दिन की बात है, मुझे फिर जब जॉब मिल जाएगी ना तो तब मैं कर लूँगा। जबकि उसके बाद कोई बहुत चीज़ें बेहतर हुई हैं ऐसा तो है नहीं। जॉब्स की तो अभी भी मारामारी चल रही है, बल्कि unemployment has increased a lot over the years. You know, पिछले दस साल में अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी है। तो और कोविड ने इन हालातों को और बदतर बना दिया है। सो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें थी।
और इसमें वो जो
सॉरी और उनके एक्सपीरियंसेस जो थे, जैसे नहीं सॉरी हम लोग उनके एक्सपीरियंसेस जो थे कस्टमर्स के साथ you know सिर्फ ये हम इसमें इसीलिए अगर आप देखें तो मुझे किसी को ब्लेम गेम करके किसी को विलन बनाने में कोई मज़ा नहीं है।
और इसमें वो जो सॉरी हाँ।
मतलब मुझे लगता है कि फ़िल्में एक तरह से आईना है, हम कैसे बदल सकते हैं, हम ऐसी कौन सी चीज़ करते हैं जो हमें शायद नहीं करनी चाहिए या करनी चाहिए, या हम ऐसे कितने सारे लोगों को नज़रअंदाज कर देते हैं या हम उन्हें देखते ही नहीं हैं जो हमारी ही दुनिया के हिस्से हैं। ये सिर्फ Gig economy के बारे में नहीं है, इसमें चाहे आपके लिफ्ट के जो लेते हैं, चाहे जो आपका कचरा फेंकते हैं, आप उनकी तरफ देखते हैं, एक्नॉलेज करते हैं, उनका उनका कोई वजूद ही नहीं है हमारे एक तरह से समाज में। You know they've just become nameless faceless people. और आप और हम तो शायद फिर भी ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें हमें मज़ा आता है या हम अपनी मर्ज़ी से कर रहे हैं। ऐसे करोड़ों लोग हैं जो कर रहे हैं काम सिर्फ पेट भरने के लिए या अपना घर किसी तरह अपने बच्चों को पाल लें, उनको अच्छी शिक्षा दें। फिर बच्चे ही कई बार अपने माँ बाप के काम से अशेम्ड हो जाते हैं।
हाँ।
जैसे मेरे ड्राइवर जो हैं वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन उनके बच्चों को बहुत अच्छी स्कूल में डाल रहे हैं, उनको हर तरह की चीज़ें दे रहे हैं। और वो बच्चे कभी-कभी थोड़ा सा झेप जाते हैं कि अरे हमारे फादर तो ड्राइवर हैं, हमारी माँ तो बर्तन धोती हैं। तो ये जो छोटी-छोटी बारीकियाँ हैं हमारे समाज की, जिसको हमने एक तरह से बड़ा नॉर्मलाइज कर दिया है, इसमें कोई बड़ी चीज़ लगती ही नहीं है कि भैया हाँ अमीर गरीब में डिस्पैरिटी है, कास्ट में एक भेदभाव है, रिलीजन में भेदभाव है, आदमी औरत में है, ये सारी चीज़ें तो गिवन है, अब इसमें क्या बात करना। लेकिन यही चीज़ें मेरे ख्याल से हम हमको देखनी और समझनी और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं अपने लेवल पे, वो शायद बहुत ज़रूरी लगता है। इसीलिए ये एक तरह से ये फ़िल्म बनाई है, सिर्फ Gig economy पे नहीं है।
जी, और जो ऐप की आपने बात की उसमें एक सीन है भी जिसमें वो कंप्यूटर उसको बोल रहा है कि आपका रेटिंग डाउन हो गई है, तो वो चिल्ला रहा है ऐप पर कि अब इसके बाद मैं क्या करूं, मैंने गलत क्या किया। जी।
<laughs>
अ, यही मैं पूछ रहा था कपिल शर्मा के साथ काम करके, और पहले तो कि वो कहाँ से आए, क्योंकि वो ऑब्वियसली पहली चॉइस नहीं थे। और मैं देख रहा था कि आपने बताया कि एक वीडियो ऐसी पॉपअप हुआ और आपने उनको सेलेक्ट किया, पर उनके साथ काम करके कैसा लगा?
जी। जी, जी, जी।
क्योंकि उन्होंने जो पहले फिल्में की हैं वो बहुत ज़्यादा कॉमर्शियल थी और उनकी कॉमेडी की वजह से उनको लिया गया था, पर इस रोल में उनको ढालना और बहुत शानदार काम किया उन्होंने।
जी जी। तो शायद मेरे पे वो बोझ ही नहीं था कि वो इतने बड़े कॉमेडियन हैं, मतलब मुझे पता था पर मैंने उनका एक भी शो क्योंकि नहीं देखा था, मेरे लिए एक तरह से आसान था। क्योंकि जैसे अभी मैं प्रमोशन में उनको कह रही थी, मैंने कहा यार आप तो बहुत सच्ची में इतने ज़्यादा पॉपुलर हो, क्योंकि हर जगह मुझे सबसे पहले यही सवाल पूछा जाता था कि आपने इनके बारे में, ऐसे रोल के बारे में सोचा कैसे, कि वो तो इतने कमाल के कॉमेडियन है और उनको इतना प्यार मिलता है जहाँ भी जाओ, बहुत ज़्यादा उनको लाइक लोग सराहते हैं। तो उस समय मुझे शायद क्योंकि मुझे पता नहीं था, मुझ-, मुझे जस्ट लगा कि इनकी शक्ल, इनका हाव भाव, इनका बात करने का तरीका, इनका जो एक सहजता है, you know, एक, एक ऑर्डिनरी मैन की तरह वो बात करते हैं, जबकि अब वो नहीं रहे एक तरह से, लेकिन फिर भी वो आम आदमी के जब जोक्स भी करते हैं तो आपको लगता है कि ये बात, ये आदमी सच कह रहा है, ये जोक नहीं मार रहा है, ये अपने, अपनी ज़िंदगी पे जोक मार रहे हैं, ऐसा लगता है। तो वो जो एक कनेक्ट है, तो मुझे उसकी वजह से लगा कि ये इंटरेस्टिंग होगा और ख़ुद के लिए भी किसी नए एक्टर के साथ काम करके एक अलग एक सरप्राइज़ होता है एक। और हमें लगा कि हम दोनों बहुत अलग दुनिया से हैं, बल्कि जब मैं उनसे पहली बार मिलने गई उनका भी यही सबसे पहले सवाल था कि आपने मेरे बारे में ऐसे रोल के लिए सोचा कैसे, <laughs> you know. तो मैंने कहा कि मैंने भी उनको यही कहा, बल्कि वो कई बार एक, एक बार हम प्रमोशंस में थे तो कोई बहुत पॉपुलर थे वहाँ लोकल पंजाब के, तो उन्होंने मुझसे कहा ऐसे मैम आप हमें फॉलो करेंगे इंस्टा में? तो वो उनकी तरफ देख के कहते हैं ये तो मुझे फॉलो नहीं करती, आपको क्या फॉलो करेंगी। <laughs> तो वो अब उनको पता है कि ये थोड़ी सी मतलब अपनी दुनिया में रहती है, इसको ज़्यादा पता नहीं है। लेकिन हम लोग,
तो शूट के टाइम क्या जी।
सॉरी नहीं, मैं कहना चाह रही थी कि हम लोग इतने अलग, ऐसे लगता है कि हम लोग बड़ी अलग दुनिया से हैं, लेकिन जब हम मिले और जो जिस ईज़ से हमारी बातचीत हो रही थी, जो हमारे खुद के इंटरेस्ट थे, वो सब इतने मतलब उसमें इतनी सहजता थी कि मुझे ऐसे बिल्कुल लगा नहीं कि मैं पता नहीं किसी और ही एलियन आदमी से बात कर रही हूँ, या शायद उन्हें भी नहीं लगा।
आप कुछ कह रहे
और बहुत अच्छा रहा उनके साथ काम करके भी, because he is actually very natural. सिर्फ ये है कि उनको एक जगह खड़े होके बोलने की डायलॉग तो बहुत माहिर है, इतने सारे बोल देते हैं, तो हमारी फिल्म तो उनके लिए बहुत आसान था डायलॉग याद करना या व्हाटएवर, पर ये जो एक रिस्पॉन्ड करना एक एक्टर की तरह या चीज़ों के साथ कुछ करना, you know, इस तरह की चीज़ें उनके लिए भी शायद थोड़ी नहीं थी। ऑल्दो उन्होंने बहुत थिएटर भी पहले किया हुआ है, सीरियस थिएटर भी किया हुआ है, और वो ज़िंदगी भी एक तरह से कहीं ना कहीं जी हुई है, तो शायद वो भी उनके साथ रही।
जी।
मुझे सिर्फ एक डर था कि उनकी पंजाबी जो एक्सेंट है और मेरे कैरेक्टर्स झारखंडी थे, जो थोड़ा स्लो बोलते हैं, उनका जो लहजा होता है वो अलग होता है, और अम, इतना फास्ट फास्ट जैसे पंजाबी में वो बोलते हैं, या अपने शो में भी बहुत फास्ट बोलते हैं, तो वो सारी चीज़ें but you know he is he is a good actor और थोड़ी बहुत ऑब्वियसली मदद मैंने भी की और फिर मैंने उनको सारा कुछ रिकॉर्ड करके दिया था झारखंड में, रांची से मैं जिनके टच में थी हमारी रिसर्च के दौरान जब मैं लिख रही थी डायलॉग्स, तो उन्हीं से मैंने सारा रिकॉर्ड करवाया और उनको भेजा और काफ़ी रिहर्सल्स भी हमने की डायलॉग्स पे।
जी, अब मेरा ये सवाल है कि जो जिस तरह की फ़िल्म ये बनी है, वर्किंग क्लास जिसमें कि एक तरह से हीरो है, लीड कैरेक्टर में है। हम देखते थे कि दीवार जैसी फ़िल्में आती थी, अमिताभ बच्चन ने लाल झंडा उठाकर फ़िल्में की हैं।
जी। बिल्कुल।
लेकिन पिछले में 25-30 साल में ऐसी फ़िल्में या तो वो पैरेलल सिनेमा कह दी जाती हैं या फिर वो कोई आर्ट फ़िल्म कह दी जाती है।
बिल्कुल।
वो एकदम मेन स्ट्रीम जो सिनेमा है उसमें कभी भी हम हीरो देख नहीं पा रहे हैं। अभी रिसेंटली मट्टो की साइकिल एक फ़िल्म आई थी एम गनी की, आपने देखी या नहीं पता नहीं, जिसमें प्रकाश राज ने एक दिहाड़ी मजदूर का रोल, प्रकाश झा ने।
राइट। जी जी जी। प्रकाश झा, उन्होंने बल्कि मुझे ऑफर किया था वो रोल उनकी वाइफ का, इसलिए मैंने स्क्रिप्ट भी पढ़ी है, फ़िल्म नहीं देखी लेकिन।
ओके। अच्छा। जी।
<laughs> जी।
तो आप क्या समझती हैं बॉलीवुड को लेकर अभी मतलब चल क्या रहा है बॉलीवुड में, ऐसी फ़िल्में नहीं आगे आ रही हैं और किस तरह की फ़िल्में बन रही हैं, आप उससे मतलब इत्तेफाक रखती हैं कि नहीं रखती हैं, फ़िल्में देखती भी हैं आप?
नहीं, मैं बहुत कम फ़िल्में देखती हूँ और मेन स्ट्रीम तो और भी कम। और इसलिए नहीं कि मतलब क्या है कि बचपन में जब मेरे माँ बाप खुद नहीं देखते थे मेन स्ट्रीम फ़िल्म, वो अभी भी नहीं देखते हैं, तो मेरे घर के माहौल में समहाउ मेन स्ट्रीम सिनेमा आया ही नहीं।
जी।
तो इसकी वजह से हमारे घर में भी आठ साल तक सबके घरों में टीवी था, हमारे यहाँ टीवी भी बहुत देर से आया। और अ, मैंने भी कोई, मुझे सिर्फ लगता है कि मैंने पूरे स्कूल में शायद हाथी मेरे साथी देखी थी, एक जो कमर्शियल उस दौरान में जो कमर्शियल फ़िल्म जिसे कहा जा सकता है, और जो हमें स्कूल की तरफ से एक सप्रू हाउस एक दिल्ली में है, वहाँ पर बच्चों की फ़िल्में दिखाया दिखाई जाती थी, तो वो देखी थी। और उसके अलावा कोई फ़िल्म नहीं देखी। और सीधा कॉलेज में मेरे कुछ ऐसे दोस्त मिले जो सब फ़िल्म मेकर्स बनना चाहते थे, उसमें से एक ही बने हैं जो शायद डॉक्यूमेंट्री करते हैं, पर उसके अलावा और कोई नहीं बना। और तब मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था फ़िल्मों में जाने का, पर उन लोगों ने मुझे बड़ा एक्सपोज किया world cinema, parallel cinema, in Delhi में फेस्टिवल इफ़ी पहले दिल्ली में होता था तो वो देखना। तो समहाउ मैंने कमर्शियल फ़िल्में ज़्यादा देखी नहीं है, बहुत कम, शायद पूरी ज़िंदगी में शायद मैंने दस देखी होंगी मेन स्ट्रीम फिल्म्स। लास्ट शायद मैंने दंगल देखी थी। तो इसलिए मैं बहुत ही कम देखती हूँ। तो आ, मैंने ज़्यादा क्योंकि इस तरह की फ़िल्में देखी हैं जो ज़्यादा रियलिस्टिक हैं, जो you know कुछ कहना चाहती हैं, और मुझे उस तरह की ऑटोमेटिकली एक आकर्षण होता है। मैं नहीं कहती कि वो ज़्यादा बेहतर है या कम है, हर तरह की फ़िल्में बननी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि हर तरह की ऑडियंस है, चाहे कम ज़्यादा की बात नहीं है, पर you know हर तरह की ऑडियंस को अपने लिए शायद मिलना ज़रूरी है। तो जिस तरह की मैंने फ़िल्म की कोशिश की, मैं तो अपना, अपनी तरह ही सोच सकती हूँ, मैं किसी और बन के तो नहीं सोच सकती।
जी।
तो इस जो आपने बिल्कुल सही कहा कि वर्किंग क्लास की स्टोरीज बिल्कुल गायब हो गई हैं। आप जर्नलिस्ट हैं, आप भी देखेंगे जब तक कोई सेंसेशनल घटना नहीं होती किसी आम आदमी के साथ या औरत के साथ या किसी के भी साथ, तब तक उनकी कहानियाँ आती नहीं हैं।
श्योर।
उनकी नॉर्मल ज़िंदगी की जो जद्दोजहद है या उनके जो छोटी-छोटी खुशियाँ, छोटे-छोटे स्ट्रगल्स हैं या क्या हो रहा है उनके बारे में, हमें पता ही नहीं उनकी ज़िंदगी। हम धीरे-धीरे अपने ही दड़बे में ऐसे घुसे हुए हैं कि ज़्यादातर फिल्में अब about the rich and the famous हो रही हैं, वो रिक्शा वाला भी वही देख रहा है और जो सबसे अमीर है वही देख रहे हैं। तो समझ नहीं आ रहा है कि ये एस्पिरेशनल फिल्म है। और आपने बिल्कुल सही कहा, पहले जो आम, जो इवन कमर्शियल फिल्में थी उसमें कोई कूली बना है, कोई रिक्शा वाला बना है, चाहे वो दो बीघा ज़मीन की बात हो, चाहे कूली की हो, चाहे दीवार की हो, चाहे ऋषिकेश मुखर्जी जैसी फिल्में हों, अमोल पालेकर जैसे ऑफिस वर्कर्स जिसमें है, उस तरह के मतलब हमें इंटरेस्ट था उसमें, इमोशंस भी थे, गाने भी थे, you know एक स्टोरी भी थी, एक सोशल कॉन्शियस था।
हाँ। और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी करती थी।
बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी करती थी सत्यजीत रे वाली फिल्में जो थी, you know उस तरह की जो, तो उसमें एक हार्ट भी था, एक सोशल कॉन्शियस भी था, उसमें एंटरटेनमेंट भी था। उसको हमने किसी एक आर्ट कमर्शियल के ही डब्बे में नहीं डाला था।
जी।
लेकिन अब जो लोग थिएटर जाते हैं वो सिर्फ स्पेक्टिकल देखने के लिए जाते हैं, क्योंकि अब ओटीटी आ गया है। तो मुझे बहुत लोगों ने कहा है कि हाँ देखनी है पर समय नहीं मिल रहा है, तो ये हम लोग अब ओटीटी पे देखेंगे। तो ऐसी फिल्में जिनका शायद दिल बड़ा है, कहानी बड़ी है, लेकिन बजट नहीं है और स्पेक्टिकल नहीं है और वीएफएक्स नहीं है, तो ऐसी फिल्मों के लिए बहुत मुश्किल होता है।
जी।
और आ, मतलब ऐसे लोग हैं मुझे लगता है जिनको ये एक इमर्सिव एक्सपीरियंस, एक थिएटर में, आपने भी थिएटर में शायद देखी होगी, तो उसका एक अलग एक्सपीरियंस होता है।
जी।
आप एक अंधेरे हॉल में अनजाने लोगों के साथ हंस भी रहे हैं, you know रो भी रहे हैं, <gasps> भी कर रहे हैं, मतलब एक कलेक्टिव एक एक्सपीरियंस, उसका एक मज़ा है। फ़ोन आप इतनी बार नहीं देख रहे हैं, बीच बीच में उठ के कुछ खाने नहीं जा रहे हैं, उसको पॉज नहीं कर रहे हैं, फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर रहे हैं, आप उस पूरे एक्सपीरियंस से गुजर रहे हैं, you know. तो मुझे लगता है आम आदमी उतना तो डिजर्व करते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी देखिए।
जी। अब मेरा आपसे सवाल, आपने अपने कॉलेज टाइम की भी बात की, तो इस साल जन्म के 50 साल पूरे हुए हैं, जिसमें कि आप शुरुआत में थी भी।
वाओ, पचास साल।
हाँ, हाँ, 1973 से।
मुझे भी वाओ, जी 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 बिल्कुल, सेवेंटी थ्री।
जी।
समय बहुत तेज़ी से दौड़ रहा है।
या।
<clears throat> तो जब मैं कॉलेज में थी।
तो अगर हम उस, हाँ, उस समय की अगर हम बात करें और अभी जो आपका काम है, क्योंकि फिर आप आपने फ़िल्म बनाई, मंटो फ़िल्म बनाई और आपने जब एज एन एक्टर भी जिन फिल्मों में काम किया वो काफी ज्यादा सामाजिक फिल्में ही थीं, और आपने, मैं कभी सुन भी रहा था कि आपने अपनी चॉइस से ये किया कि मेन स्ट्रीम सिनेमा में आपको काम नहीं करना है, जैसे कि बाकी लोगों ने किया भी।
जी। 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 जी बिल्कुल।
तो उस एग्जैक्टली, तो उस दौर की अगर हम बात करें तो क्या आपको योगदान लगता है, मतलब जन्म के साथ काम करके या उस वक्त में थिएटर करके?
जी ठीक है, उनकी अपनी चॉइस है। हम्म।
उसको कैसे देख?
बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ा योगदान है। अ, मेरे घर में आर्टिस्टिक माहौल था, मेरे फादर चित्रकार हैं, माँ लेखिका हैं, नेशनल बुक ट्रस्ट में काम करती थी एज एन एडिटर। तो वो माहौल किताबों का, डांस, म्यूज़िक, थिएटर, इन सब का माहौल था, लेकिन इसका माहौल नहीं था, क्या कहते हैं, जैसे पॉलिटिकल माहौल इतना नहीं था। पर ये अच्छी बात थी कि फेमिनिज्म हो, सेक्युलरिज्म हो, ये सारे जो इज़्म तो हमने बाद में सीखे, ये सारी चीज़ें घर का हिस्सा ज़रूर थी, लेकिन मतलब घर के माहौल का हिस्सा ज़रूर थी। तो इसमें फिर जन नाट्य मंच को मैं हमेशा कहती हूँ कि ये मेरी एक तरह से पॉलिटिकल क्या है, पॉलिटिकल थिंकिंग में इसने बड़ा योगदान दिया है। क्योंकि हम लोग, मैं कॉलेज में थी कि सत्रह अठारह साल की मुश्किल से होंगी, कॉलेज इनफैक्ट स्कूल के लास्ट ईयर में मेरे जो क्लासमेट थे सुधनवा देशपांडे, और उनका पब्लिशिंग हाउस भी है, उन्होंने मुझे इसमें, वो मुझे इसमें लेकर आए। और सफदर के प्यार में तो सब थे, मतलब बच्चा, बूढ़ा, आदमी, औरत, ऐसी हाँ, अभी तक है, ऐसी शख्सियत बहुत कम होती है।
अभी तक हैं एक्चुअली।
ये नहीं कि वो चले गए इसलिए हम लोग कई बार रोमांटिसाइज करते हैं, लेकिन बहुत कम होते हैं जो सच, सही मायने में इतने अच्छे इंसान, इतने you know like a theatre activist कहा जाए, इतना अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर, इतना कमिटमेंट और आइडियलिज्म दुनिया को बदलने का, you know. और वो उनके साथ मैंने चार साल काम किया और पूरी टीम के साथ, और हम लोग ऐसे ही नुक्कड़ नाटक बनाते थे, फिर उसको जाके गलियों में, स्लम्स में, ऑफिसेज में परफॉर्म करते थे, फिर एक चादर लेके घूमते थे, उसमें पैसे लोग कॉइन्स, रुपीज़, उस ज़माने में तो कुछ भी मतलब एक रुपया भी कोई डाल दे तो कोई चीज़ होती थी, तो ऐसे पैसे डालते थे। फिर हम लोग बसेस में, जोगी जो अब कास्टिंग डायरेक्टर बन गए हैं बम्बई में काफ़ी बड़े, वो ढोलक बजाते थे। हमने एक नट नटी का प्ले किया था ईदगाह प्रेमचंद की एक कहानी पर, तो हल्ला बोल, इनफैक्ट उसी के मैंने पचास शो किए। और मैं कॉलेज के बाद मैंने एक साल का ब्रेक लिया था, तो मैं चार महीने के लिए ऋषि वैली नाम का एक स्कूल है साउथ में, जे कृष्णमूर्ति का, वहाँ पढ़ाने गई। उसी दौरान सफदर की बहुत ब्रूटली जो हत्या हुई वो उसी दौरान हुई। तो उनके साथ जो चार साल मैंने जो सीखा, एक तो ये सीखा कि art can be a means for social change, कि आर्ट को सिर्फ फॉर आर्ट सेक रखने की ज़रूरत नहीं है, you know, आप इसको एक, एक माध्यम, एक पावरफुल माध्यम बन सकता है ये, क्योंकि और स्पेशली फिल्म में आप सोचिए इतने लोग साथ जुड़ते हैं, you know, इतना पैसा जाता है इसमें, इतने लोगों की मेहनत, शिद्दत सब जाती है, तो उसमें अगर एक छोटा सा सोशल कॉन्शियस, मैं तो मैसेज वैसेज से दूर ही रहती हूँ, जबकि मेरे पे ही आरोप डाला जाता है कि मेरी फिल्में बड़ी मैसेजी होती हैं या you know इनमें बहुत कुछ कहा जा रहा है।
जी।
वैसे आरोप की तरह नहीं कहते हैं लोग, उस एक तारीफ़ की तरह कहते हैं, लेकिन मुझे फिर भी आरोप लगता है क्योंकि मुझे खुद मैसेजी फिल्म अच्छी नहीं लगती। मुझे लगता है कि जब हम फिल्म देख रहे हैं तो हमें एक स्टोरी में आप ले जाओ, हमें एक जर्नी कराओ अपने कैरेक्टर्स के साथ, हमें खो दो, वो डेढ़ घंटा दो घंटा हम भूल जाएं कि ये एक्टर्स हैं, ये कोई जगह है, ये कहानी है, हमें बस ट्रैवल करना है उसके साथ। उसके बाद हम सोचें हमारे साथ कुछ रह जाए उस फिल्म का जो हमें हमारी, हमारे व्यक्तित्व को भी बनाने में मदद करे, क्योंकि आज जो भी आप और मैं हैं वो हमने उसमें योगदान ज़रूर रहा है किताबों का, फिल्मों का, लोगों का, जगहों का, तो वो सारी चीज़ें ज़रूरी हैं।
जी।
तो हाँ, मैं तो कहूँगी कि जन नाट्य मंच का बहुत बड़ा योगदान है मेरी ज़िंदगी में और मैंने हमेशा एक्नॉलेज भी किया। और वो हुआ उसके बाद मैंने सोशल वर्क में अपना मास्टर्स किया, मैं एन जी ओज़ के साथ थी, तो इन सब चीज़ों ने शायद मेरी चॉइसेस को भी इम्पैक्ट किया। जैसे फिल्म फ्रेटर्निटी में भी मुझे बहुत लोग कहते हैं, मेरे दोस्त शुभचिंतक, कि भाई तुमने क्यों नहीं किया, मतलब कमर्शियल सब करते हैं, बड़े-बड़े जो आर्ट फिल्म के एक्टर्स हैं वो भी करते हैं, तो तुम दोनों क्यों नहीं कर सकती हो, बल्कि तुम्हारी पहुंच ज़्यादा होगी, तुम ज़्यादा मार्केटेबल बन जाओगी, तुमको और अच्छा काम मिलेगा, क्योंकि जितने भी अच्छे एक्टर्स हों मार्केटेबल होना बहुत ज़रूरी है आज के दौरान। मैं कहती हूँ भाई मेरे पास वो फ्रीडम है ना बोलने की, उससे बड़ी प्रिविलेज क्या हो सकती है कि आप कम काम और अच्छा काम, जो अपने मन का काम करो। और अगर आपकी ज़रूरतें कम हैं तो फिर आपको वैसे भी बहुत ज़्यादा कमाने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
तो मैं ना ज़्यादा कमाती हूँ ना ज़्यादा खर्च करती हूँ।
ये फ़िल्म आपने अपने बेटे के स्कूल में भी दिखाई, अ, वो वाला एक्सपीरियंस कैसा था?
<laughs> जी,
मतलब बच्चों के सवाल किस तरीके के थे और उनको कितना समझ आया और क्या उन्होंने पूछा?
बहुत अच्छे। <laughs> मैं थोड़ा सा डर रही थी टू बी ऑनेस्ट उसके पहले। मैंने कहा ये कैसे करेंगे इतने दस साल के बच्चे और you know साठ साल के टीचर्स और सभी उसके बीच में, और थोड़ी सीरियस भी है, समझ जाएंगे, और उसमें लेयर्स भी हैं।
हम्म।
लेकिन you know उन्हीं से मुझे समझ आया कि एक्चुअली हम जो कई बार कहते हैं ना कि इनको समझ आएगा नहीं आएगा, ये हमारा एरोगेंस है, क्योंकि ज़िंदगी में तो नुएंसेस होते ही हैं।
जी।
हम फिल्मों में उसको ब्लैक एंड वाइट दिखाते हैं ताकि हमको लगता है कि भाई सबको समझ आ जाएगा, क्योंकि हम बहुत लोगों को खुश करना चाहते हैं। पर अगर आप ज़िंदगी के नुएंसेस दिखाओ तो बच्चों को शायद वो उसे आर्टिकुलेट ना कर सकें, उसको व्यक्त ना कर सके उसी लैंग्वेज में जिसमें शायद आप और मैं कर पाएँ, लेकिन वो समझते सब कुछ है। और उसका जो एसेंस है, ये मैंने सोशल मीडिया पे भी अपने पोस्ट में भी डाला था कि जो एक फ़िल्म का एसेंस एक होता है, इसका एसेंस इस फिल्म का ये है कि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे इनविजिबल लोग हैं, हम देखें कि उनकी ज़िंदगी क्या है और हम थोड़े एम्पैथेटिक हो जाएं, हम थोड़ी वो समझ ले आएं कि हम उस चीज़ को एक्नॉलेज करें, किसी से अच्छे से बात करें। अगर कोई थोड़ा पैकेट फट जाता है साइड से तो भैया उसने जान के तो नहीं किया, हमसे भी फट सकता है। तो थोड़ा अगर वो पाँच मिनट लेट आ जाता है तो ऐसे क्या मर जाएंगे हम कि हमारा ग्रोसरी नहीं आया, चावल नहीं आया या फिर खाना नहीं आया। पाँच मिनट रुक जाएं।
अपने आप को हम ये सोचते हैं कि हम इसको अच्छा इसने ऐसे किया, मुझे ये नहीं बोला, मैं इसको एक दे दूंगा रेटिंग, उसमें हमारी क्या हम अपनी दिखा रहे हैं, you know. जब हमें पता चल जाएगा कि अगर आप किसी को फाइव स्टार देते हैं तो उसको पाँच रुपये एक्स्ट्रा मिल जाएंगे या उसको थोड़ा सा इंसेंटिव बढ़ जाएगा, तो जैसे ही हमें पता चलता है वो हमारा चेंज हो जाता है रिस्पॉन्स। और ये बहुत लोगों ने कहा है, जिन लोगों ने देखा है सबसे ज़्यादा ये कहा है कि अब हम बहुत लोगों को नोटिस करने लगे हैं, हम अंदर झांकने लगे हैं, you know.
हाँ, काफी।
तो वो बच्चों ने बहुत कहा कि इतनी डिस्पैरिटी हमारे समाज में जो है वो एक तो क्यों है, और अगर है तो हम उसके लिए क्या कर सकते हैं, और बड़ों ने ये क्यों किया है। सब लोग कहते हैं the young people are the future, तो आप भी तो कभी यंग थे, तो आप लोगों ने क्यों नहीं किया ये? मतलब सही आरोप हम पे डाल रहे हैं, बिल्कुल, you know.
आपने कौन से फ्यूचर में?
और, और काफ़ी सारे सवाल किए, कास्ट को लेकर सवाल किए, और कि मेन कैरेक्टर्स किसी ने जैसे इनफैक्ट मेरे बेटे ने कहा, मैं अपने बेटे से पूछ रही थी, मैंने कहा तुमको लगता है ये तुम्हारे फ्रेंड्स, क्योंकि उसने तो पहले देखी हुई थी, तो मैंने कहा तुमको लगता है तुम्हारे फ्रेंड्स व्रेंड्स समझ जाएंगे?
हम्म।
तो कहता हाँ समझ तो सब जाएंगे, पर आजकल ना नुएंसेस नहीं है फिल्म में, आपको हमेशा गुड और एक ईविल दिखाना पड़ता है। मुझे भी उसकी सोच समझ अच्छी लगी, क्योंकि उसने कहा कि जब तक ईविल नहीं हो तब तक गुड नहीं हो सकता, और गुड नहीं होगा तो आपका हीरो नहीं बनेगा। एंड he said मम्मा आपकी फिल्म में तो जो आपका हीरो है वो भी फ्लॉड कैरेक्टर है, you know, वो भी इतना, उसमें भी खामियां हैं।
एग्जैक्टली।
तो फिर तो मुझे उसकी भी सोच अच्छी लगी कि अगर एक बारह साल का बच्चा ये चीज़ समझ सकता है, you know, तो फिर मैंने उसको बोला, मैंने कहा हाँ देखो तुम समझ सकते हो तो तुम अब ये क्यों सोच रहे हो कि दूसरे नहीं समझेंगे, दूसरे भी समझेंगे। तो कहता हाँ कुछ समझेंगे, शायद कुछ नहीं भी समझेंगे, बट सबको कुछ कुछ तो समझ आएगा ही ना।
हाँ।
तो ये बात मुझे अच्छी लगी, क्योंकि ये बात सही है, सारे नुएंसेस हो सकता है हर दर्शक ना पकड़ पाए, लेकिन किसी व्यूअर को कुछ जो उनके एक्सपीरियंसेस से हम रिलेट करते हैं।
जी।
जैसे मुझे सेंसर बोर्ड में किसी ने, जब मैं सेंसर के लिए गई, मुझे उनमें से किसी ने कहा कि वो जो आपने डायपर वाला सीन किया ना, तो उससे मेरा दिल दहक गया, क्योंकि मेरा मेरी माँ के साथ हमेशा ये चलता है।
हम्म।
अब उनको कुछ बिल्कुल अलग लगा जो शायद मुझे लगा था शायद किसी को नहीं समझ आएगा।
जी, बिल्कुल।
किसी और ने मुझे कहा कुछ और बात जो उनको दिल में लग गई, you know. तो हर इंसान अपने एक्सपीरियंसेस को लेकर एक फिल्म में आता है, और वो उससे क्या लेगा हमें नहीं पता, लेकिन शायद ऐसी फिल्मों से ले गए।
नहीं, वो माँ, माँ का जो कैरेक्टर था, जो माँ का कैरेक्टर था मेरे लिए भी सरप्राइज था, क्योंकि ट्रेलर में कहीं भी नहीं देखा था हमने कि इसकी माँ भी है।
जी। जी जी।
हमको लगा था बस चार लोग ही रह रहे हैं परिवार में, और वो काफी ज्यादा एड ऑन किया कि वो जब परेशान है तो जाके उनकी गोदी में सर रख के रो भी रहा है, और वो सारी चीजें भी हो रही हैं।
हाँ। वही एक, हाँ।
आपने सेंसर बोर्ड की बात की तो मैं एक मतलब censorship की अगर हम बात करें, आपकी फिराक फ़िल्म को गुजरात में बैन किया गया था।
जी।
अभी एक फ़िल्म भी मतलब वही रिलीज़ करने को एक अनऑफिशियल
वेल बैन नहीं किया था पर उनको कुछ भी मार्केट करने नहीं दिया। हाँ जी जी जी, किसी को पता ही नहीं था कब आई कब गई।
बैन था जैसे हाँ, एग्ज़ैक्टली जैसे उसके बाद काफ़ी सारी फ़िल्में थी, फना भी थी, फिराक भी थी और शाहरुख खान की हर फ़िल्म के साथ होता ही है वहाँ।
<laughs> जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
अभी भीड़ एक फ़िल्म आई है, उसमें काफ़ी सारे कट्स किए थे इन लोगों ने, जिसमें कि पीएम की स्पीच कहीं पर भी नहीं है, पुलिस ब्रुटैलिटी कहीं पर नहीं दिखाई है, जो कि कोविड लॉकडाउन के टाइम हुई थी। और अभी ओटीटी में भी censorship की बात हो रही है, तो इसको आप किस तरीके से देखती हैं जो एक फ़िल्म मतलब जब बनाई जाती है दर्शकों को दिखाने के लिए, उसमें जब कट्स लग जाते हैं या फिर वो अनऑफिशियल बैन उस पर लग जाता है, तो उसको कैसे देखते हैं जो एक कनेक्शन है सिनेमा और दर्शकों तक का, उसको जो ब्रेक करने ब्रेक जो हो जाता है उसको कैसे समझती हैं?
जी। बिल्कुल। और मैंने तो ये व्यक्तिगत व्यक्तिगत रूप में सहा भी है, because right from my first film Fire अगर आप देखें तो वो इनफैक्ट उसमें एक भी कट नहीं था, एक भी ऑफिशियली एक भी कट नहीं था।
जी। एग्ज़ैक्टली। हाँ, सेंसर बोर्ड का कोई कट नहीं था।
उसके बावजूद जो अनऑफिशियली ऐसे जो क्या कहते हैं सेल्फ प्रोक्लेम जो कल्चर के माँ बाप बने बैठे हैं, उन्होंने उसको तोड़ फोड़ भी की और ये सब, और पर उसका एक बहुत अच्छा उस समय रिस्पॉन्स आया।
हाँ।
उस ज़माने में तो लोग सड़क पे उतर आते थे, तो एकदम सड़क पे आ गए और बोले क्यों हमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन चाहिए, अगर अच्छी नई फिल्म होगी तो हम उसको देखेंगे और हम बोलेंगे, पर आप ये नहीं कह सकते कि आप उसको मत देखिए, ये रोक आप नहीं लगा सकते। उसके बाद वाटर में मैंने सहा जब फिल्म ही नहीं बनने दी, पहले दिन शूट के तोड़ फोड़ कर दी, उसके चार साल बाद उनको एक अलग नाम से एक अलग जगह अलग कास्ट के साथ ही करना पड़ा, तो you know जिसकी वजह से शबाना जी और मैं नहीं उसका हिस्सा बन पाए। तो मैंने फिराक में देखा, मतलब हर बार देखते हैं इसको, दूसरी फिल्मों के साथ होता है। तो यही है कि मैं तो बिल्कुल censorship के सख्त खिलाफ हूँ। और आजकल के ज़माने में जहाँ वहाँ सबके पास इंटरनेट है, एक फ़ोन पे आप सब कुछ देख सकते हैं, तो ये तो एक फार्स हो गया ना कि जो चीज़ आपके पास सब जगह मुहैया की गई है उसको आप पाँच छः लोग, वो भी आर्बिट्री पाँच छः लोग, वो अपनी राय दे रहे हैं और कह रहे हैं बहुत अच्छा भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता, पर पाँच छः लोग आपकी पूरी फिल्म की डेस्टिनी को डिसाइड कर रहे हैं और पूरे व्यूअर्स के टेस्ट को जज कर रहे हैं।
हुँ।
पर आजकल ये भी हो गया है कि सब बहुत सेंसिटिव हो गए हैं, टची हो गए हैं।
हुँ।
सेंसिटिव भी नहीं कहना चाहिए क्योंकि सेंसिटिव मेरे लिए एक अच्छा लफ्ज़ है, तो बहुत टची हो गए हैं कि आ, कोई भी चीज़ हो, अच्छा ये मेरे खिलाफ क्यों कही है, मेरे इसमें क्यों कही है भैया, मतलब वही तो फ्रीडम की बात है। लोग मुझे पूछते हैं बड़े पर प्रोपेगेंडा फिल्म भी बनती है, इतनी बुरी बुरी बनती है, तो वो तो कम से कम बैन होनी चाहिए। मैंने कहा नहीं, वो भी नहीं होनी चाहिए। आप लोगों को ट्रस्ट करने लगो ना। जो सबसे बड़ा जज आर्ट का सिर्फ समय है, what stands the test of time you know is really art.
जी।
आज हम पचास साल पहले क्या पाँच हज़ार साल पहले का भी जो देखते हैं, या माइकल एंजेलो की पेंटिंग हो, चाहे प्रेमचंद की कहानियाँ हो, चाहे मंटो के अफसाने हो, जो भी, जो उस दौरान और भी कई होंगे, ऐसा तो नहीं है कि वही थे अच्छे बुरे हर तरह के हर दौर में थे, पर जो समय इतने सालों बाद भी रेलेवेंट रहते हैं वही एक टेस्ट ऑफ टाइम है। तो अच्छा भी आएगा, फ्रीडम में तो हर चीज़ आएगी, अच्छा भी आएगा, बुरा भी आएगा, घटिया भी आएगा, you know nuanced भी आएगा, और उस वो फिर रहेगा। कुछ लोग उसे देखेंगे, कुछ नहीं देखेंगे। अब तो हमारा हर आदमी जर्नलिस्ट है, आप उसको अच्छा नहीं लगता आप उसके बारे में ट्वीट करो, इंस्टा पे डालो, जो भी बुराई करो उसकी, अगर नहीं पसंद है मत जाने दो किसी को। पर आप मेरा गला घोंट के तो नहीं कह सकते हो एक तो कि मत जाओ, या आप कट्स जब कर देते हैं तो आप अपनी राय से करते हैं, सामने वाले को मौका ही नहीं देते हैं कि वो अपनी राय से इसे देखें। तो अभी मतलब श्याम बेनेगल इसके हेड थे, एक जो पूरी कमेटी बैठी थी, मैं भी उसका हिस्सा थी, कि शायद हमें एटलीस्ट रेटिंग सिस्टम कर देना चाहिए कि इस जैसे बाहर होता है, विदेश में होता है कि भैया तेरह साल के बीच या पंद्रह या अठारह या व्हाट you know आप उसके रेटिंग कर दीजिए। हमारे यहाँ भी यू सर्टिफिकेट होता है, यू ए होता है, आर होता है, तो वो आप कर दीजिए। बट उसके बाद आप हमें इतना मतलब वो मत सोचिए कि हम इस लायक भी नहीं है कि हमें क्या पसंद है या नहीं पसंद है, उसका हम ठीक से नहीं जज कर पाए।
जी। अब आखिरी में मेरा यही सवाल है कि आने वाले समय में हम क्या काम आपका देख पाएँगे? क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम एक तो लगता है आपकी फ़िल्में आने में। मतलब
जी, पर अब गैप्स कम हो रहे हैं, क्योंकि क्या है कि मैं बहुत सालों तक <laughs> बहुत बहुत सालों तक as an actress and as a director मैं थोड़ी हेजिटेंट थी, क्योंकि मुझे कभी फिल्में नहीं करनी थी, ना ये मेरा सपना था, ना ये मेरा एम्बिशन था, ना मैंने इसके लिए कुछ ऐसे स्ट्रगल किया कि भाई उससे मिलूँ, उससे मिलूँ, ऑडिशन दूँ, कुछ भी नहीं किया।
हाँ, मैं वही गैप जी।
मतलब ये एक तरह से मेरी ज़िंदगी में आ गया और मैं सोचती रही नहीं नहीं मुझे एक्टिंग नहीं करनी, मतलब ऐसे सोचते सोचते
और एकेडमिक्स में पढ़ाई काफ़ी ज़्यादा की है आपने।
<laughs> ज़्यादा नहीं, मतलब मास्टर्स किया, हाँ शायद फ़िल्म फ़िल्म जगत के लिए ज़्यादा है, पर मेरी माँ खुद पीएचडी पीएचडी उन्होंने की हुई है, उनके लिए तो कम ही था।
जी। <laughs>
मैं तो ग्रेजुएशन के बाद डिसइल्यूजन हो गई थी कि क्या हमारे स्कूल कॉलेजेस में कुछ इतना पढ़ाई नहीं होती है, मुझे नहीं पढ़ाई करनी और ये वो। तो पर मेरी माँ ने कहा नहीं नहीं एमए तो करना ही है। फिर मैंने एक साल का गैप लिया क्योंकि मुझे पता ही नहीं था मैं किस चीज़ में एमए करूँ, क्योंकि मैंने बीए ज्योग्राफी में किया था, पर तीन साल के बाद मुझे नहीं अच्छा लगा। और किया इसलिए क्योंकि मेरी बहुत अच्छी टीचर थी, जो सफदर की बहन थी मेरी ज्योग्राफी की टीचर स्कूल में, शहला हाशमी नाम की, और उन बहुत अच्छा पढ़ाती थी, तो मैंने ज्योग्राफी ऑनर्स तो ले लिया, अब तीन साल के बाद फिर नहीं लेना, <laughs> नहीं मन किया करने का। फिर वो उस साल के बाद मुझे लगा नहीं मुझे लोगों से जुड़ना है, कुछ लोगों के साथ काम करना है, तो तब मैंने सोशल वर्क किया, फिर मैंने एन जी ओज़ में किया। तो हेजिटेट होते होते अलग अलग भाषाओं में, दस भाषाओं में मैंने चालीस फिल्में हेजिटेट होते होते कर ही दी। और उसके बाद दस साल का गैप था फिराक और मंटो में, फिर मंटो और zwigato में पाँच साल का गैप।
जी। 5 साल, होपफुली 2 ढाई साल में एक फ़िल्म है।
तो अब आप गैप कम होता देखेंगे दो ढाई साल में, बिल्कुल आप देखेंगे एक फ़िल्म। मैंने रिसर्च ऑलरेडी शुरू कर दिया है अपनी अगली फ़िल्म का, और आई होप, हाँ, पर मेरी जैसी फ़िल्में बनने वाली हैं, चाहे लोग देखें ना देखें, जो देखने वाले हैं ना वो लकीली वो कनेक्ट बहुत डीपली कर रहे हैं, और मेरे लिए वो ज़्यादा ज़रूरी है।
क्या बात। हाँ, हम
ये नंबर गेम की तो दौड़ जो है वो इंस्टा में आपके कितने फॉलोअर्स हैं या आपके कितने बॉक्स ऑफिस हैं, इसकी तो एक अलग, वो एक अलग गेम है। तो जब या तो आपको वो गेम उनके रूल्स के साथ खेलनी पड़ेगी या आप गेम से बिल्कुल बाहर हो जाइए। तो हम तो बहुत खुश हैं गेम से बाहर होकर।
जी।
तो पर मैं फिर भी रिक्वेस्ट करूँगी सभी देखने वालों का कि आप ऐसी फिल्में, ऐसी कहानियाँ अगर आप चाहते हैं कि बने, कि प्रोड्यूसर्स और ऐसे बनाएं, तो फिर आपको जाके देखनी, देखनी चाहिए। थिएटर में ऐसी फिल्मों को सपोर्ट करना चाहिए, सिर्फ as an act of generosity नहीं, खुद के लिए भी, क्योंकि इन कहानियों में कुछ सच्चाई छुपी हुई है जो शायद अगर हम देखें तो हमारे अंदर छोटे-छोटे शिफ्ट्स हों। ये समुंदर में एक बूंद है, लेकिन इसी से शायद कुछ छोटी-छोटी बूंदों से ही शायद कुछ बदलेगा।
जी।
तो आई विल रिक्वेस्ट कि ये इस हफ्ते भी कुछ थिएटर्स में है, बहुत कम हो गए हैं थिएटर्स क्योंकि लोग कम जाते हैं ऐसी इस तरह की फिल्में थिएटर में देखने के लिए। ओटीटी में कब आएगा पता नहीं, तो आप उसका इंतज़ार ना करें और थिएटर में जाके देखें।
जी। अ, बहुत शुक्रिया नंदिता जी हमसे बात करने का न्यूज़ क्लिक पर और दर्शकों से यही जी।
Thank you. Thank you आपका भी। <laughs> क्योंकि आपने बहुत अच्छे अच्छे सवाल पूछे, तो जब पूछने वाले दिल से पूछते हैं और उसमें सुनने में एक्चुअली इंटरेस्ट रखते हैं तो बोलने में भी मज़ा आता है, शेयर करने में मज़ा आता है, और कुछ पुरानी यादें भी आपने ताज़ा कर दी, तो उसका भी शुक्रिया।
Thank you so बहुत शुक्रिया।